अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो मिस नहों इसके लिए बैल आइकन प्रेस करें लाइक एंड शेयर करना न भूलें तो रवा लक्तू बनाने के लिए यह चार टेबल स्पून देशी घीलिया है यह थोड़ी से ड्राइप्रोट बदा में है तो इसको थोड़ा फ्राइए कर लेते हूं अलग अलग फ्राइए कर लेए है यह काजू यह भी निकाल देती हूं किस्मीस अब यह पिस्ते तो सो पचास ग्राम सूजी लिए है इसको बीस में डाल देती हूं मेडियम फ्लेम पर इसको मैं भूनूंगी इसका कलर चेंज नहीं करना मुझे इसको लाइट से कलर की भून लिए है तो यह दो टेबली स्पून नारियल का परादा दाव दो टेबली स्पून मैं देसीखी और डाल रही हूं पराबर चलाती रहूंगी बिल्कुल हाथ रोकना रही है वन्हा तो सूजी लगने लगेगी कलर चेंज हो जाएगा जिस्ते लट्टू देखने में भी अच्छे नहीं लगेंगे और टेस्क में भी अच्छे नहीं लगेंगे इस सूजी बुन चुकी है यह दाना मोटा दोड़ दोड़ मिक्स हुआ वा गया है यह दो टेविल स्पून मलाई और दूद्ध मिक्स हुआ वा गया है यह अब यह थोड़ा सुखा सुखा हो रहा है तो यह जो मलाई और यह दूद्ध है जो इसको भी में डाल देते हुआ है मैं दूद्ध डाल देते हुए यह तीन-चार टेबल स्पून पुरा अधा कप दूद्ध दलाया इसमें यह इलाइची पॉडर डाल देती हुँ आप चाहें तो केवला इसमें डाल दें रूबी फ्लेवर आपको अच्छा रगता हुँ गो डाल दें सुईट में इलाइची पॉडर के अच्छी कुश्बू ढ़ती है और यह ड्राय फूट भी इसके अंदर डाल देती हुँ इसको ठंदा बोने के लिए रख देती हुँ रूम टेंपरे चल पर लट्डू बनाऊंगी इसके तो यह ठंदा हो चुका है मैं इसके लड्डू बना लेती हुँ बहुत जादे ठंदा नहीं करना कर दो बन कर तयार है चुमिलती हुँ मि它 रशार के वriendस जाजा हुँ जो में पहुता मैं रख तो मिलती हुँ रख रख राध्या साथ ऑन देयुता है जे जा कीसे रह नहीं जाए कि अ मुलंसप्ग की त protectorन के साल रहügen